आज मैं आप सबके लिए लेके आई हूँ बहुत ही टेस्टी सा सूजी और खूब ढेर सारी सब्जियों से बना हुआ नाश्ता। इसको आप बहुत ही कम तेल में यानी कि सिर्फ एक से दो चम्मच ऑयल में बना के रेडी कर सकते हैं और ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है और बच्चों के लिए स्पेशली ये बहुत अच्छी रेसिपी है क्योंकि आप इसके अंदर छुपा सकते हैं खूब ढेर सारी सब्जियाँ। और हाँ, ये टिफ़िन में पैक करने के लिए एक बहुत ही बढ़िया रेसिपी है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ मैंने ले लिया है एक बोल, इसमें मैं डाल रही हूँ एक कप सूजी और आधा कप दही और अब इन दोनों चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे। दही को मैं सूजी में स्टार्टिंग में इसलिए मिक्स कर ले रही हूँ बिना पानी, जिससे कि आइडिया सही से लग जाए कि कितना पानी इसमें ऐड होना है। और अब हम इसमें डालेंगे एक चौथाई छोटी चम्मच काली मिर्च, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। और जिस कप से हमने दही लिया था उसी में हमने थोड़ा पानी डाल लिया है और वही पानी हम इसके अंदर ऐड कर रहे हैं और थोड़ा-थोड़ा करके हम इसमें पानी ऐड करेंगे और बिल्कुल स्मूथ इसका एक बैटर बना के रेडी करेंगे। तो ये देखिए बिल्कुल बढ़िया सा बैटर बन के रेडी है। अब हम इसको रख देंगे लगभग आठ से दस मिनट के लिए रेस्ट होने के लिए प्लेट से ढक के। और जब तक हमारा बैटर जो है रेस्ट होने के लिए रखा है तब तक हम ले लेते हैं एक कढ़ाई और इसके अंदर रेडी कर लेते हैं सब्जियां थोड़ी सी कुक करके। और थोड़ा सा मैंने ऑयल लिया है, इसमें डाल दिया है थोड़ी सी राई और थोड़ा सा जीरा, यानी कि आधा आधा चम्मच दोनों चीज़ें डाली हैं मैंने। और इसके अंदर डाल दिया है एक मीडियम, अ, साइज़ का प्याज बारीक कटा हुआ। और इसको हमें ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, अ, थोड़ा सा फ्राई होते ही यानी कि एक मिनट लगभग फ्राई होते ही हम इसमें डाल देंगे बारीक कटी हुई शिमला मिर्च और कद्दूकस की हुई गाजर और बारीक कटे हुए पत्ता गोभी। आप अपने चॉइस की कोई भी वेजिटेबल्स इसमें डाल सकते हैं। और इनको हमें थोड़ा सा सौटे कर लेना है दो से तीन मिनट के लिए। हमें इनको बहुत ज़्यादा कुक नहीं करना है, इनका क्रंच, अ, रहना चाहिए। और एक से दो मिनट सौते करने के बाद मैंने इसमें डाल दिया है टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, थोड़ी सी लाल मिर्च। नमक आप हिसाब से डालें क्योंकि हमने बैटर, अ, जो सूजी का रेडी किया है उसमें भी नमक डाला है। और आधी छोटी चम्मच चाट मसाला इसमें मैंने डाल दिया है जो कि बिल्कुल ऑप्शनल है। और अब हम फ्लेवर्स को इन्फ्यूज़ करने के लिए इसको एक से दो मिनट तक ढक के रख देंगे। और हाँ, सब्जियों की गैस हमने ऑफ कर दी है। और जब तक सब्जियां थोड़ी सी सॉफ्ट हो रही हैं हम चेक कर लेते हैं बैटर बिल्कुल परफेक्ट अच्छे से फूल चुका है। और अब हम इसमें डाल देते हैं जो हमने सब्जियां रेडी करके रखी थी वो। और अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं।
और अब मैं इसमें डाल दे रही हूँ बारीक कटा हुआ हरा धनिया और बारीक कटी हुई हरी मिर्च। हरी मिर्च डालना ऑप्शनल है क्योंकि हम इसके अंदर ऑलरेडी लाल मिर्च डाल चुके हैं। और अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे इस बैटर की कंसिस्टेंसी एडजस्ट करने के लिए। बहुत ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए ये बैटर और बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं। ये देखिए इस टाइप की कंसिस्टेंसी का होना चाहिए। और अब हमने ले लिया है एक पैन जिसके अंदर हम बनाएंगे इसके पैन केक्स आप कह सकते हैं या आप चीला भी कह सकते हैं। और इस तरह से थोड़ा सा बैटर स्प्रेड कर दें। बहुत ही हल्का सा ऑयल हमने यूज़ किया है इस पैन पे, आपने ये देखा होगा। और इस तरह से इसको यूनिफॉर्मली स्प्रेड कर दें, यानी कि ये बहुत ज़्यादा मोटा नहीं होना चाहिए किसी भी साइड से। और इसको ढक के कुक होने दें लगभग एक से दो मिनट के लिए। फ्लेम जो है मैंने मीडियम पे ही रखी है। और अब मैंने इसको पलट दिया है एक से दो मिनट के बाद। ये अच्छे से एक तरफ से कुक हो चुका है। अब इसको हम दूसरी तरफ से भी कुक कर लेते हैं ढक के। तो ये देखिए दोनों तरफ से ये कुक हो चुका है, अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गया है। और थोड़ी देर हम फ्लेम को हाई करके इसको ऊपर से क्रिस्पी कर लेते हैं। तो हमारा ये जो नाश्ता है ये बन के रेडी है। इसी तरह से हम बाकी के पीसेस भी बना के रेडी कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से मैंने दूसरा पीस भी बना लिया है। और अब हमने बना लिए हैं सारे पीसेस। मैंने जितना बैटर और सब्जियां ली थी उसके अंदर लगभग चार से पाँच पीसेस बन के तैयार होंगे इस साइज़ के, जिसके मैं जिस साइज़ के मैंने बनाए हैं। और अब मैं इनको बीच से इस तरह से कट कर दे रही हूँ चार पीसेस में। आप चाहें तो इसके छोटे पीसेस भी बना सकते हैं, जिससे कि क्या होगा, आप एक बार में दो से तीन पीस बना पाएंगे। तो ये देखिए खूब सारी सब्जियों के गुणों से भरपूर और बहुत ही टेस्टी, बिल्कुल कम ऑयल में बना हुआ हमारा Suji ka nashta बिल्कुल तैयार है। आप इसे Breakfast में बनाएं या शाम को स्नैक के फॉर्म में, ये बहुत ही टेस्टी लगता है। और हाँ, ये टिफ़िन के लिए बहुत ही अच्छी रेसिपी है। तो आपको हमारी आज की रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं हमारी अगली रेसिपी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, हैप्पी कुकिंग।